दोस्तों, गर्मियों के सीज़न में हम ज़्यादातर तरबूज को खाना पसंद करते हैं, लेकिन आज हम तरबूज का जूस बनाने वाले हैं और ये जूस हमारे लिए बहुत ही हेल्दी होता है और गर्मियों के सीज़न में हमें कभी भी तरबूज का जूस पीने से डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम नहीं होता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैंने जूस से रिलेटेड एक ख़ास ट्रिक्स बताई है, तो ज़रूर आप इसे देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। हेलो दोस्तों, मैं हूं माया और मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। यहाँ मैंने एक तरबूज लिया है और इस तरबूज को हम अभी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और आपको बहुत ही आसान तरीका आज मैं बताने वाली हूँ तरबूज को काटने का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हो दोस्तों, हमने तरबूज को दो पार्ट में कट कर लिया है और अभी हम इस दोनों पार्ट में से एक पार्ट को हम साइड में रख देंगे और एक पार्ट को हम कट कर लेंगे। दोस्तों, यहाँ मैंने आधा तरबूज लिया है और आधा तरबूज को मैं अभी दो पार्ट में कट कर लूँगी और उसमें का जो आधा पार्ट है पहले मैंने उसका दो पार्ट में कट कर लिया है और जो बचा हुआ आधा तरबूज है उसको भी मैं दो पार्ट में वापस से कट कर लूँगी। तो इसी तरह हमें पूरे तरबूज का स्लाइस के रूप में कट कर लेना है। और अभी सबसे पहले हमें तरबूज की जो बीजें हैं उसको निकाल देनी है, क्योंकि तरबूज की बीजें बहुत ही बड़ी-बड़ी है। तो बस चाकू की हेल्प से हमें बीजों को निकाल लेना है और उसको कट कर लेना है। एक बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ तरबूज के स्लाइस को कट करने का और उसके पीसेस करने का। आप देख सकते हो दोस्तों, बस इसी तरह हमें तरबूज के बीजे निकाल लेना है और हमें इस तरह से तरबूज की स्लाइस में एक-एक करके कट लगाना है। आप देख सकते हो पूरे नीचे तक हमें कट लगाना है और इस तरह से नीचे के साइड से हमें चाकू से उसको कट कर लेना है। आप देख सकते हो दोस्तों, इस तरह से हमने उसको काट लिया है। अब कटा हुआ तरबूज हम प्लेट में रख देंगे और जो स्लाइस में बचा कुचा जो तरबूज लगा है उसको भी हम धीरे से कट कर लेंगे और उसको भी हम प्लेट में रख देंगे और बाकी के स्लाइस को भी हम कट कर लेंगे। यहाँ मैंने एक मिक्सी जार ले लिया है दोस्तों और हम ये जो सारे कटे हुए पीसेस है तरबूज के हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे।
यहाँ मैंने एक बर्तन ले लिया है दोस्तों और एक छन्नी के मदद से हम सारे जूस को हम बर्तन में छान लेंगे। इस तरह से हम छन्नी की मदद से सारे जूस को बर्तन में छान लेंगे।
देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा जूस बनकर रेडी हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हो। तो चलिए हम इस जूस को ग्लास में निकाल लेते हैं।
यहाँ मैंने एक ग्लास ले लिया है, इस ग्लास में हम जूस को डाल देंगे। दोस्तों अगर आप चाहे तो इसमें सेंधा नमक, ब्लैक पेपर पाउडर या फिर काला नमक, इनमें से कोई भी एक चीज़ को ऐड करके जूस को एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने काला नमक ले लिया है और इस काला नमक को हम पहले ग्लास में डाल देते हैं। मैं कम से कम एक या दो चुटकी का इस्तेमाल करने वाली हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा। तो बस दो चुटकी मैंने यहाँ पे डाल दिया है काला नमक और अब हम इसमें जूस को डाल देंगे। इस तरह से हमें तरबूज का जूस ग्लास में धीरे-धीरे करके डाल देना है। और आप देख सकते हो दोस्तों कि हमने पहले काला नमक ग्लास में डाल दिया था, अभी उसके बाद हम ऊपर से जूस को ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो काला नमक के वजह से हमारा जो जूस है बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों। तो आप काला नमक का यूज़ ज़रूर करके एक बार देखिएगा। तो लीजिए दोस्तों, सुपर हेल्दी और सुपर टेस्टी तरबूज का जूस बनकर बिल्कुल रेडी हुआ है। तो दोस्तों आज की खास ट्रिक यही है कि हम तरबूज को काट के हम फ्रिज में रख सकते हैं, उसको दो दिन तक हम यूज़ कर सकते हैं और दो दिन तक हम उसका जूस भी बनाकर पी सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि दो दिन के बाद आप इसको यूज़ ना करें। तो चलिए डब्बे का ढक्कन हम लगा देते हैं और इस डब्बे को हम फ्रिज में रख देते हैं। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि हमें डब्बे को फ्रिज में रखना है, फ्रीजर में नहीं रखना दोस्तों। डब्बे को हमें फ्रिज के निचले हिस्से में यानी कि फ्रिज में रखना है। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल बटन को प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरी आने वाली नई हेल्दी रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Bye bye.